हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर वंदना गुप्ता और आज हमारा टॉपिक है हृदय मींस हार्ट, जो कि आज हम पढ़ेंगे कि हृदय के बारे में, इसकी संरचना के बारे में और साथ साथ में इसके Structure में जो इनकी लेयर्स होती हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे और हृदय किस तरीके से काम करता है। तो ये सारी चीजें आज हम डिस्कस करेंगे पूरे डिटेल में। पूरा वीडियो शुरू से लेकर के अंत तक देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है हार्ट के बारे में जान लेते हैं कि इसकी जो संरचना होती है यानी कि इसका Structure होता है वो कैसा होता है। संरचना इंग्लिश में आप कह सकते हो Structure. तो आपका जो आ, ये सर्कुलेटरी सिस्टम हम पढ़ रहे थे, Blood Circulatory System, इसी के अंदर में ये आ जाता है, या फिर आप इसका ये भी कह सकते हो कि सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर में आपका हार्ट आ जाता है। ठीक है, तो चलिए फिर देखते हैं संरचना के बारे में, Structure. तो हृदय जो होता है वो रक्त परिसंचरण तंत्र यानी कि Blood Circulatory System का सबसे प्रमुख और विशिष्ट अंग होता है, यानी कि एक स्पेशल और सबसे इंपॉर्टेंट मेन जो है ऑर्गन होता है ये। यह एक पेशीय, खोखला, संकुचनशील और शंक्वाकार यानी कि कोन के जैसा, देखने में कोन जैसा लगता है, कोन शेप में, तो शंक्वाकार अंग होता है। इसका जो ऊपरी वाला भाग होता है वो कुछ चौड़ा होता है जो कि आधार कहलाता है। और हृदय की जो औसतन लंबाई होती है, इसकी जो औसतन लंबाई है वो होती है 12 सेंटीमीटर, ओके। और इसकी चौड़ाई, इसकी चौड़ाई होती है 9 सेंटीमीटर, ओके। इतना होता है ये, इसकी मतलब लंबाई और चौड़ाई इतनी होती है। और इसका वजन की अगर हम बात करें तो एक जो एडल्ट मैन है यानी कि वयस्क पुरुष, वयस्क पुरुष मींस एडल्ट मैन। एडल्ट का मतलब है कि जो 18 से एबव वाले हैं उनको एडल्ट, वो एडल्ट में आ जाते हैं। तो इनमें इनका अगर हम भार की बात करें, इनका जो वजन है, ठीक है, हार्ट का, वो होता है लगभग 250 से 390 ग्राम, मीन 250 से लेकर 390 ग्राम वजन होता है एक एडल्ट मैन में। और एडल्ट विमेन की बात करें तो वयस्क स्त्री में, एडल्ट विमेन, इसमें जो होता है 200 से लेकर के 275 ग्राम होता है वजन। ठीक है, दोनों में डिफरेंस आप देख सकते हो। एडल्ट मैन में 250 से 390 ग्राम है और एडल्ट वीमेन में 200 से 275 ग्राम, ये इसका वजन होता है। ओके, अभी हम आपको पिक्चर दिखाएंगे तो उसमें और जो इसके स्ट्रक्चर है वो सारी चीजें आपको पता चल जाएंगी। अब बात कर रहे थे हृदय की संरचना यानी कि इसके स्ट्रक्चर, यानी कि जो इसकी लेयर होती है हृदय भित्ति, उसका जो निर्माण होता है वो तीन परतों से होता है। हृदय भित्ति यानी कि जो हार्ट की वॉल होती है, दीवारें होती हैं, उनका जो निर्माण होता है वो किससे होता है? तीन परतों से होता है। ये कौन कौन सी हैं देख लेते हैं। तीन परतों से होता है। तो पहला है, जो पहली परत है उसको बोलते हैं पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम कहते हैं इसको। दूसरा है मायोकार्डियम, अभी इसके बारे में भी हम डिटेल में पढ़ेंगे, मायोकार्डियम। ओके, और तीसरी है एंडोकार्डियम, एंडोकार्डियम। तो ये तीन लेयर हो गई, यानी कि जो हार्ट की वॉल होती है, दीवारें हैं, वो आपकी तीन परत से मिलकर के बनी होती हैं, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम और तीसरा है एंडोकार्डियम। अब जो पेरिकार्डियम है इसको हृदयावरण भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? हृदयावरण या फिर हृदय आवरण। अगर हम इसका संधि विच्छेद करें तो हृदय आवरण बोलेंगे इसको। तो पेरिकार्डियम को हृदय आवरण भी कहते हैं और ये दो कोश यानी कि दो सैक का बना होता है। ठीक है, इसमें दो कोश होते हैं यानी कि दो सैक का बना होता है। और जो बाह्य कोश वो तंतुमय ऊतक यानी कि फाइब्रस टिश्यू का बना होता है और जो अंदर का होता है वो सेरस मेम्ब्रेन यानी कि सीरमी कला, उससे उसकी दोहरी परत होती है और रेगुलर बेसिस पर होती है, यानी कि निरंतर में होती है, रेगुलर लगातार होती है दोनों परत। ठीक है, यानी आप ये कह सकते हो जो बाहर का पेरिकार्डियम जिसमें मैंने बताया कि दो कोश यानी कि दो सैक से मिलकर के बना होता है, जो बाहर वाला कोश होता है यानी कि बाहर का जो सैक होता है वो आपका फाइब्रस टिश्यू का बना होता है, तंतुमय ऊतक से बना होता है, और जो अंदर वाला होता है वो सेरस मेम्ब्रेन की दोहरी परत होती है उसमें। ठीक है, तो ये पेरिकार्डियम हो गया। उसके बाद में मायोकार्डियम की अगर बात करें तो मायोकार्डियम विशेष प्रकार की हृदय पेशी यानी कि कार्डियक मसल की बनी होती है, जो मायोकार्डियम होती है।
ये आपकी हृदय पेशी से बनी होती है, जिसे कि हम इंग्लिश में कहेंगे कार्डियक मसल। तो इससे मिलकर के बनी होती है जो आपकी मायोकार्डियम होती है, जो केवल और केवल हृदय में पाई जाती है, यानी कि जो मायोकार्डियम है वो आपकी सिर्फ और सिर्फ हृदय में पाई जाती है। इसमें विशेष प्रकार के तंतु यानी कि फाइबर्स रहते हैं जो कि अनैच्छिक वर्ग के होते हैं। तो जब मैं आपको ऐच्छिक और अनैच्छिक पढ़ा रही थी तो उसमें मैंने ये चीज बताई थी कि जो आपका हार्ट होता है यानी कि जो हृदय है वो आपका अनैच्छिक पेशी यानी कि इनवॉलेंट्री मसल के अंदर में आता है, ठीक है, क्योंकि ये अपने आप ही धड़कता रहता है, इस पर आपका कोई भी कंट्रोल नहीं होता है, इस वजह से ये अनैच्छिक पेशी के अंदर में आता है। ओके, अब मायोकार्डियम की जो मोटाई होती है वो अलग-अलग होती है, यानी कि भिन्न-भिन्न होती है। शिखर पर यानी कि ऊंचाई पर जो होता है वो सबसे मोटा होता है और जो उसका आधार की ओर वो पतला होता चला जाता है, यानी कि सबसे शिखर पर वो मोटा रहता है और धीरे-धीरे जैसे आधार पर आता है वैसे वो पतला होता चला जाता है। और जो इसका लेफ्ट वाला वेंट्रिकल है वो यानी कि जो बायां निलय है वो से वो अधिक मोटा होता है क्योंकि इसे अधिक काम करना पड़ता है। जो आपका हृदय है उसके चार चैम्बर होते हैं, यानी कि आप ये कह सकते हो कि उसके चार कक्ष होते हैं हृदय के, इसके चार कक्ष होते हैं। इंग्लिश में इसको हम चैम्बर कह सकते हैं। चार कक्ष यानी कि आप कमरे की भांति इसको समझो कि जो हृदय होता है वो चार कमरों का जो है एक संरचना होती है जिसमें चार कमरे होते हैं, यानी कि चार चैम्बर चार कक्ष होते हैं। अब इसमें क्या होता है, एक तो बायां निलय और बायां आलिंद होता है जिसे कि इंग्लिश में निलय को वेंट्रिकल बोलते हैं और जो आलिंद है उसको हम आर्ट, ऑरिकल बोलते हैं या फिर आर्टरी बोलते हैं, ठीक है। और जो ये बायां हो गया, और जो फिर बाईं साइड में भी आपके वेंट्रिकल और जो है आ, क्या बोलते हैं ऑरिकल होते हैं, ठीक है, आर्टरी होते हैं यानी कि निलय और आलिंद होते हैं, और दाएँ तरफ भी निलय और आलिंद होते हैं यानी कि वेंट्रिकल और आर्टरी होती है। तो जो बायां निलय होता है यानी कि जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है वो अधिक मोटा होता है। बायां निलय जिसे कि हम कह रहे हैं लेफ्ट, अभी हम आपको पिक्चर दिखाते हैं तो आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा। लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है, ये आपका जो लेफ्ट वेंट्रिकल है ये अधिक मोटा होता है, ये अधिक मोटा होता है। और ये क्यों अधिक मोटा होता है, क्योंकि इसे अधिक काम करना पड़ता है, यानी कि ये ज्यादा काम करता है, इस वजह से ये इसकी जो परत होती है वो अधिक मोटी होती है। और जो दायां निलय होता है वो पतला रहता है इसके कंपैरिजन में, क्योंकि इसे क्या करना होता है, सिर्फ फेफड़ों तक यानी कि लंग्स तक रक्त को पहुंचाना होता है, रक्त प्रवाहित करना होता है। तो अभी जब आप ये पूरा मैं आपको बताऊंगी कि हृदय किस तरीके से काम करता है, देन आपको ये सब कुछ समझ में आ जाएगा जो मैं अभी बात कर रही हूँ। अभी आपको ये चीजें नहीं समझ में आ रही होंगी, बट अभी जब मैं आगे आपको पूरा डिटेल में बताऊंगी कि हृदय किस तरीके से काम करता है तो ये सारी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। और जो आलिंद है यानी कि जो इसके एट्रियम है वो बहुत पतले रहते हैं। ठीक, अब आते हैं एंडोकार्डियम पर। ये तो हो गया मायोकार्डियम की बात, अब आते हैं एंडोकार्डियम। अब जो एंडोकार्डियम है वो हृदय में सबसे भीतर की ओर होता है, पेरिकार्डियम वो बाहर की ओर होता है, मायोकार्डियम ये हृदय में यानी कि बिल्कुल मिडल में होता है, हृदय में होता है। और जो एंडोकार्डियम है वो आपका अंदर की ओर होता है, हृदय में सबसे भीतर की ओर होता है। और ये पतली चिकनी और झिलमिलाती कोमल कला यानी कि मेम्ब्रेन रहती है। ठीक है, पतली होती है और चिकनी होती है और बहुत ही कोमल होती है। ये सबसे अंदर की ओर होती है हृदय में। और जो है आ, इसमें क्या होता है कि एंडोकार्डियम हृदय के चारों कक्षों एवं कपाटों को आच्छादित किए रहती है, यानी कि ये कह सकते हो कि जो हृदय के हमने बताया आपको कि चार कक्ष हैं, यानी कि फोर चैम्बर्स हैं इसके, और जो इसमें वॉल्व्स पाई जाती हैं, जैसे कि दरवाजे होते हैं, दरवाजों में क्या होता है, अब दरवाजे में सॉरी कमरा चार कक्ष है यानी कि चार कमरा है, और कमरे को बंद करने के लिए क्या चाहिए होता है, दरवाजा चाहिए होता है, डोर चाहिए होता है। तो उसी तरीके से इसमें वॉल्व लगे होते हैं, जो चार चैम्बर होते हैं इसके, उसमें कपाट लगे होते हैं, जिसे कि इंग्लिश में वॉल्व कहते हैं, वो लगे होते हैं। तो जो आपका एंडोकार्डियम है यानी सबसे जो अंदर वाली परत है हृदय की, वो इन चारों कक्षों को और जो इनके बीच में दरवाजे लगे हुए हैं, कपाट लगे हुए हैं, वॉल्व लगे हुए हैं, उनको कवर किए हुए होती है सबसे अंदर वाली परत। ठीक है, तो ये हो गई तीनों परत की बात। अब हम बात कर लेते हैं इनमें इनकी जो चैम्बर्स की बात हम कर रहे थे। चलिए अब इसकी देख लेते हैं चैम्बर्स के बारे में। हृदय के कक्ष, हृदय के कक्ष या फिर इन्हें हम कह सकते हैं chambers of the heart. Okay, तो अब इस चैम्बर्स की हम बात कर रहे हैं तो हृदय आधार के शिखर तक यानी कि आधार से लेकर के शिखर तक एक पेशीय अस्तर यानी कि एक सेप्टम द्वारा दाएं और बाएं दो भागों में विभाजित होता है। ठीक है, डिफ्रेंशिएट किया जाता है। जैसा मैंने बताया कि इसमें क्या होता है, चार कक्ष होते हैं, अब चार कक्ष के अलावा सबसे पहले बात कर लेते हैं चार कक्ष से पहले कि इसमें बायां पार्ट होता है और दायां, यानी कि राइट और लेफ्ट होता है। तो अब जो राइट और लेफ्ट है उन दोनों को डिवाइड करने के लिए उनके बीच में एक पेशीय अस्तर होता है, ठीक है, जिसे कि सेप्टम कहते हैं। सेप्टम के द्वारा ही हृदय दाएं और बाएं में दो भागों में विभाजित रहता है। जैसे बीच में ये सेप्टम हो गया, बीच में सेप्टम हो गया, जिसे कि पेशीय अस्तर बोल सकते हैं या पेशीय पर बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। इंग्लिश में सेप्टम, इंग्लिश में समझो ज्यादा समझ में आएगा, इजी भी पड़ेगा आपको। हिंदी बहुत ही शुद्ध रहती है इसकी physiology की, तो वो बहुत ज्यादा आपको टफ पड़ जाएगा। इंग्लिश में अगर आप समझोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, जो भी टर्म्स हैं इसके, ठीक है। तो सेप्टम, अब सेप्टम की सहायता से ही ये दाएं और बाएं में हार्ट को डिवाइड करता है, ओके। बीच में सेप्टम है, ठीक है, और सेप्टम के द्वारा ही ये दाएं और बाएं में दो भागों में विभाजित रहता है, जिनका आपस में कोई भी संबंध नहीं होता है, ठीक है। ये एक दूसरे से इनका कोई भी रिलेशन नहीं होता है। अब हृदय का जो संपूर्ण दायां भाग है, ये जो दायां वाला भाग है, वो दायां भाग जो होता है वो अशुद्ध रक्त का लेन देन करता है, यानी जो ये दायां वाला भाग है इसमें अशुद्ध रक्त होता है, अशुद्ध रक्त का ये लेन देन करता है, यानी कि ले लाना और ले जाना, ये दायां भाग, इसमें अशुद्ध रक्त होता है। और जो ये आपका बायां वाला भाग है, ठीक है, इसमें क्या होता है, शुद्ध रक्त का लेन देन होता है, शुद्ध रक्त का लेन देन होता है। मीन्स अशुद्ध रक्त का मतलब है इम्प्योर ब्लड और शुद्ध का मतलब है प्योर ब्लड, ठीक है। इतना समझ में आ गया आप लोगों को कि अशुद्ध रक्त किधर होता है, दाएं भाग में उसका लेन देन होता है और बाएं भाग में शुद्ध रक्त का लेन देन रहता है। अब दायां और जो बायां भाग है, दोनों ही भाग फिर से पुनः एक अनुप्रस्थ पर यानी कि ट्रांसवर्स सेप्टम द्वारा विभाजित होते हैं, ऊपर और नीचे। इसी तरीके से चार कक्ष बन रहे हैं। पहले क्या हुआ, पूरा हार्ट आपके दो भाग में डिवाइड हुआ, दायां और बायां सेप्टम के द्वारा। अब दो भाग से वो चार भाग में डिवाइड होगा, यानी कि जो दायां वाला भाग था, अब वो दायां जो है आपका वेंट्रिकल और आर्टरी में डिवाइड होगा, यानी कि निलय और आलिंद में डिवाइड होगा। किसके द्वारा? ट्रांसवर्स सेप्टम के द्वारा, जिसे कि अनुप्रस्थ पर बोल रहे हैं, ठीक है। और जो बायां वाला भाग है वो भी ऊपर और नीचे दो कक्ष में डिवाइड होगा। तो यहाँ मैं ऐसे समझाती हूँ आपको कि अब आ गया ट्रांसवर्स अनुप्रस्थ पर, इंग्लिश में कहेंगे इसे सॉरी ट्रांसवर्स सेप्टम, ठीक है। ये हो गया आपका, ये बीच का हो गया। अब ये क्या करता है, ऊपर और नीचे का भाग डिवाइड करता है, ऊपर का भाग और नीचे का भाग इसके द्वारा डिवाइड होगा, ठीक है। ऊपर वाला भाग और नीचे वाले भाग को इसको डिवाइड करेगा अनुप्रस्थ पर। अब ये दोनों साइड में होगा आपका, यानी कि आपके बाएं और दाएं दोनों साइड में ही होगा, क्योंकि जो बायां है वो भी ऊपर नीचे डिवाइड होगा और जो दायां वाला भाग है वो भी ऊपर नीचे डिवाइड होगा अनुप्रस्थ पर द्वारा, यानी कि ट्रांसवर्स सेप्टम के द्वारा। अब इस तरीके से आपके हृदय के जो संपूर्ण जो भीतरी वाला भाग था वो चार कक्ष में डिवाइड हो गया, दायां बायां ऊपर और नीचे, चार भाग हो गए, चार चैम्बर हो गए। ओके, अब दाईं ओर से ऊपर वाला जो कक्ष है, दाईं ओर से जो ऊपर वाला कक्ष है वो दायां आलिंद यानी कि राइट एट्रियम, तथा जो निचला वाला कक्ष है उसको दायां निलय यानी कि राइट वेंट्रिकल कहलाता है। इसी प्रकार जो बायां वाला साइड होगा उसमें जो ऊपर वाला कक्ष है वो बायां आलिंद यानी कि लेफ्ट एट्रियम, और जो नीचे वाला भाग होगा बायां निलय यानी कि लेफ्ट वेंट्रिकल कहलाएगा। ओके, अब यहाँ पर मैं आपको पिक्चर दिखा देती हूँ, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, नहीं तो अदरवाइज बहुत सारी कंफ्यूजन हो जाएगी। अब ये पिक्चर आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर अब सेप्टम तो नहीं दिखाई पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि सेप्टम बहुत ही अच्छा नहीं, यहाँ पर है, ये देखिए ये सेप्टम है। ये यहाँ पर सेप्टम है, ठीक है, देख सकते हो आप सेप्टम ये है, इधर आपका राइट है और इधर आपका ये लेफ्ट है, ठीक है, इसको डिवाइड कर रहा है ये सेप्टम, ठीक है। अब यहाँ पर ट्रांसवर्स सेप्टम नहीं दिखाई पड़ा है, कोई बात नहीं, ठीक है। सेप्टम आप यहाँ पर ये देख सकते हो, ये सेप्टम है, ठीक है, ये वाला ये सेप्टम है, इसने राइट और लेफ्ट में डिवाइड कर दिया। ओके, अब यहाँ पर ऊपर राइट एट्रियम है और नीचे राइट वेंट्रिकल है, और इधर लेफ्ट एट्रियम है और ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। जो दायां, अब इसको बोलते हैं हिंदी में दायां आलिंद, ओके, और इसको बोलते हैं दायां निलय, और इसको बोलते हैं, बोलेंगे बायां आलिंद, और इसको बोलेंगे बायां निलय। ओके, अब आपको समझ में आ गया चार कक्ष कौन कौन से हो गए, दायां आलिंद, दायां निलय, बायां आलिंद, बायां निलय। ये हो गया, चारों कक्ष हो गए। अब जो बाईं ओर के जो दोनों कक्ष हैं, यानी कि बायां आलिंद और बायां निलय, दोनों कक्ष ये यानी कि आलिंद और निलय एक छिद्र के द्वारा आपस में संबंध रखते हैं। इनके बीच में एक छिद्र होता है, ठीक है, उसी छिद्र के द्वारा जो है ये आपस में एक दूसरे से संबंधित होते हैं। लेफ्ट सॉरी हाँ बाएं की बात कर रहे हैं, ठीक है, बायां आलिंद और बाएं निलय के बीच में ये आपका निलय है, ये आप देख रहे हो ये निलय है और ये है बायां आलिंद, ठीक है, ये बायां आलिंद और ये बायां निलय। अब इन दोनों के बीच में एक छिद्र होता है जिसके द्वारा ये आपस में एक दूसरे से संबंधित होते हैं। इसी प्रकार के से जो आपका दायां वाला दोनों पार्ट है, यानी कि ये हो गया आलिंद और ये हो गया आपका निलय यानी कि वेंट्रिकल। अब ये दोनों भी इन दोनों के दोनों के बीच के कक्ष के बीच में एक छिद्र होगा जिसके द्वारा ये एक दूसरे से संबंधित रहेंगे, ठीक है। अब इन छिद्रों पर वॉल्व लगे रहते हैं, यानी कि दरवाजे लगे होते हैं। अब ये कमरा हो गया आपका, चार कमरे हो गए। अब चारों कमरे यानी कि अब जो दायां आलिंद और दायां निलय, ये जो दो कमरे हैं ये आपस में एक छिद्र के द्वारा संबंधित होते हैं। अब वो जो छिद्र है उस पर क्या होगा, आने जाने का रास्ता तो है, लेकिन अब उस पर कोई दरवाजा भी तो होना चाहिए कि कभी मान लीजिए उसको बंद करना पड़ा तो कम से कम उसको बंद किया जा सके, ठीक है। तो अब दोनों में छिद्र जो है, जो रास्ता बना हुआ है बीच में, उसमें एक जो है वॉल्व भी लगा होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये राइट एट्रियम और ये जो राइट वेंट्रिकल है इसके बीच में जो वॉल्व लगा हुआ है ये है वॉल्व, इसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। इसको ट्राइकस्पिड वॉल्व कहते हैं या फिर हिंदी में इसको कहते हैं त्रिकपर्दी कपाट। क्या बोलते हैं? त्रिकपर्दी कपाट। ये दाएं आलिंद और दाएं निलय के बीच में जो छिद्र होता है उसको बंद करने के लिए यहाँ पर कपाट लगा होता है, यानी कि वॉल्व लगा होता है, जिसे कि ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं त्रिकपर्दी कपाट। और जो बायां आलिंद और बायां निलय है इनके बीच में भी एक छिद्र होता है, ठीक है, दोनों को संबंधित रखने के लिए, उनको भी बंद करने के लिए उनके बीच में वॉल्व लगा होता है, ये देख सकते हो, ठीक है। इसको बोलते हैं मिट्रल वॉल्व। अब मिट्रल वॉल्व को हिंदी में कहते हैं, मिट्रल वॉल्व को कहते हैं द्विकपर्दी कपाट, इसको हिंदी में कहते हैं द्विकपर्दी कपाट। ओके, ये त्रिकपर्दी इसलिए इसको ट्राइकस्पिड वॉल्व बोल रहे हैं। ये जो है आ, मिट्रल वॉल्व इसको बोल रहे हैं, इस वजह से इसको जो है द्विकपर्दी कपाट बोलेंगे। ये त्रि है और ये द्वि है। अब देखिए यहाँ पर मिट्रल वॉल्व, अगर इसको याद करना चाह रहे हो आप कि द्विकपर्दी कपाट को ही मिट्रल वॉल्व कह रहे हैं इंग्लिश में, तो द्वि का मतलब है, देखिए दो लोगों के बीच में ही मित्रता होती है, मतलब ज्यादातर जो घनिष्ठ संबंध होता है, जो क्लोज रिलेशनशिप होता है, वो दो मित्रों के बीच में ही, यानी कि दो फ्रेंड्स के बीच में ही होती है। तो द्वि का मतलब दो हो गया और मित्र का मतलब हो गया मिट्रल वॉल्व, ठीक है। तो इसका मतलब है द्विकपर्दी कपाट, जिसे कि हम इंग्लिश में कह रहे हैं मिट्रल वॉल्व। ये आपके लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में होता है, ठीक है। अब ये आपको वॉल्व भी समझ में आ गया, ओके। तो ये हो गया। अब दोनों कक्षों के मध्य में जो ये वॉल्व लगे हुए हैं, यानी कि जो कपाट लगे हुए हैं, दरवाजे लगे हुए हैं, वो इस प्रकार लगे रहते हैं कि रक्त केवल एट्रियम में से वेंट्रिकल में ही जा सकता है, परंतु वो लौट नहीं सकता है। देखिए ये एट्रियम ऊपर है आपका, आलिंद ऊपर है, तो जो इसमें वॉल्व लगे हुए हैं, दरवाजे लगे हैं, वो इस तरीके से लगे होते हैं कि यहाँ आलिंद से वो सिर्फ निलय में आ सकता है, यानी कि एट्रियम से वो वेंट्रिकल में ही ब्लड आ सकता है, ऊपर ये लौट कर नहीं जा सकता। यानी कहने का मतलब है ये वेंट्रिकल से कहिए कि अगर वो एट्रियम में चला जाए तो ऐसा नहीं होता है। यानी दरवाजे जो होते हैं वो इस तरीके से सेट किए जाते हैं, सेट रहते हैं कि जिससे कि आलिंद से सिर्फ निलय में ब्लड आ सकता है, निलय से आलिंद में नहीं जा सकता है। ओके, तो ये हो गया कक्षों के बारे में, यानी कि चैम्बर्स के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अब हम कपाट के बारे में बात कर लेते हैं। तो मैंने तो यहाँ पर आपको बता ही दिया त्रिकपर्दी कपाट और द्विकपर्दी कपाट के बारे में, और भी हम डिस्कस कर लेते हैं। चलिए अब हम कपाट के बारे में बात कर लेते हैं। I think आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। अब आते हैं हृदय के कपाट।
हृदय के कपाट, या फिर इसको हम कह सकते हैं हार्ट वॉल्व्स, यानी कि वॉल्व। चलिए, तो दो तो हमने आपको बता ही दिया है। तो ये मुख्य रूप से चार होते हैं, चार कपाट होते हैं। तो पहला है जो हमने बताया त्रिकपर्दी, त्रिकपर्दी कपाट, जिसे कि हम इंग्लिश में कह रहे हैं ट्राई कस्पिड वॉल्व। दूसरा है द्विकपर्दी, द्वि का मतलब है मित्र, द्विकपर्दी कपाट यानी कि मित्रल वॉल्व। फिर तीसरा है फुफ्फुसीय कपाट, फुफ्फुसीय कपाट, इंग्लिश में इसे कहते हैं पल्मोनरी वॉल्व। अभी इसके बारे में भी हम जानेंगे कि ये कहाँ पर रहता है, ठीक है। फिर चौथा है महाधमनी कपाट, महाधमनी कपाट जिसे कि हम बोलते हैं एओर्टिक वॉल्व। ओके, ये चार आपके मुख्य कपाट होते हैं, यानी कि वॉल्व होते हैं, ट्राइकस्पिड, मिट्रल, पल्मोनरी और एओर्टिक, ठीक है। अब जो ट्राइकस्पिड वॉल्व है ये तो हमने आपको बता ही दिया कहाँ पर होता है, दाएं एट्रियम और दाएं वेंट्रिकल के बीच में होता है, ठीक है। और जो द्विकपर्दी है वो आपके बाएं एट्रियम और बाएं वेंट्रिकल के बीच में होता है। अब जो तीसरा है पल्मोनरी वॉल्व यानी कि फुफ्फुसीय कपाट, ये आपका दाएं वेंट्रिकल और फुफ्फुसीय ट्रंक के बीच के कपाट को बोलते हैं, यानी कि दाएं वेंट्रिकल और जो फुफ्फुसीय ट्रंक होता है उसके बीच में होता है। देखते हैं अगर पिक्चर में अगर होगा तो ये चीज मैं आपको दिखा दूंगी। हाँ ये है, ये आप देख सकते हो पल्मोनरी वॉल्व, जिसे कि हम बोल रहे हैं हिंदी में फुफ्फुसीय कपाट, लिख देती हूं मैं फुफ्फुसीय, ठीक है। अब ये कहां पर है, ये है, ये देखिए आप पिक्चर यहां पर है, ठीक है। तो ये किसके बीच में, दाएं वेंट्रिकल, दाएं वेंट्रिकल, ये आपका वेंट्रिकल है, ये वाला पोर्शन, ये जो दिख रहा है आपका, ये है वेंट्रिकल, ठीक है, ये आपका वेंट्रिकल हो गया। तो ये दाएं वेंट्रिकल और फुफ्फुसीय ट्रंक के बीच में होता है, यानी कि फुफ्फुसीय का मतलब होता है कि आपका जो लंग्स है, तो ये जो ट्रंक होगा तो ये यहाँ पर तो नहीं फिलहाल दिखाई पड़ रहा है, ठीक है, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हो पल्मोनरी वॉल्व कहाँ है, यहाँ पर है। अब चूंकि ये स्ट्रक्चर जो है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, ये अंदर का स्ट्रक्चर है तो इसमें उतना क्लियर आपको नहीं समझ में आएगा। जो ट्रंक है वो इसमें नहीं दिया गया है, अदरवाइज मैं आपको दिखा देती, ठीक है। तो ये इनके बीच में होता है, दाएं वेंट्रिकल और फुफ्फुसीय ट्रंक के बीच में ये कपाट होता है, इस वजह से इसको पल्मोनरी वॉल्व कहते हैं। यानी कि फुफ्फुसीय ट्रंक का मतलब है कि जो लंग्स है, ठीक है, आप ये बात ये समझ सकते हो कि लंग्स यानी कि फेफड़ा और जो आपका दायां वेंट्रिकल है, दायां निलय है, उसके बीच में ये रहता है, ठीक है, दाएं निलय और लंग्स के बीच में होता है। अभी आगे आप जब पढ़ाएंगे हम तो आपको समझ में आ जाएगा क्यों इसके बीच में क्यों होता है और किस तरीके से काम करता है। फिर उसके बाद में aortic valve, aortic valve, aorta तो यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, ये है एओर्टा। एओर्टा का मतलब होगा महाधमनी, ठीक है। तो जो एओर्टिक वॉल्व होता है वो आपका यह वॉल्व बाएं वेंट्रिकल यानी कि ये जो है, ये देखिए कहाँ पर गया है, जो एओर्टा है ये यहाँ से यहाँ ये चीज आई है, ठीक है। तो ये हो गया आपका बायां वाला वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल, बायां निलय हो गया, तो ये है यहाँ पर। तो ये जो आपका एओर्टिक वॉल्व होता है ये बाएं वेंट्रिकल और महाधमनी यानी कि एओर्टा, ये एओर्टा है इसके और जो ये बायां वेंट्रिकल है इनके बीच में होता है, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने दिया नहीं है, अच्छा हाँ दिया तो है, एओर्टिक वॉल्व ये दिया हुआ है, ठीक है, एओर्टिक वॉल्व ये यहाँ पर होती है, ये बायां वेंट्रिकल हो गया और ये आपकी महाधमनी होगी, इनके बीच में है एओर्टिक वॉल्व। ओके, तो इतना समझ में आ गया आपको कि जो कपाट होते हैं वो कहाँ कहाँ पर होते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके बाद में, अब हम बात करेंगे मेन जो है, अब आते हैं इसके Conduction system की बात कर लेते हैं। जो हृदय का हृदय की संचालन प्रणाली है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। हृदय की I think इतना जितना हमने आपसे डिस्कस किया है अभी वो आपको समझ में आ गया होगा। वैसे ये एक बार में समझ में नहीं आएगा, आप इसको दो तीन बार देखो, ठीक है, और उसके बाद में इसको ड्रॉ करके भी चाहो तो समझ सकते हो, अदरवाइज इसको नोट डाउन करते चलो, और इसको जब आप कई बार देखोगे तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक बार में ये चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, थोड़ी सी टफ है।
क्योंकि physiology है तो सिस्टम समझने में थोड़ा तो टाइम लगेगा, तो इसको दो तीन बार आप अगर आप पढ़ोगे देन आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। ये है हृदय की संचालन प्रणाली यानी कि conduction system of the heart. अब Conduction system का यानी कि हृदय किस तरीके से संचालित होता है, किस तरीके से काम करता है। तो अब जो ऐच्छिक पेशियों के, ऐच्छिक पेशियों में क्या होता है कि उसमें वो अपनी इच्छा के अनुसार काम करती हैं, जैसे कि हमारा हाथ और पैर है तो अपनी इच्छा के अनुसार काम करता है, ठीक है। लेकिन जो हमारा हार्ट है वो चूंकि अनैच्छिक पेशी के अंदर आता है तो उस पर हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं होता है। अब जो हृदय काम कर रहा है तो उसमें क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, यानी कि संकुचन होता है। और वो जो संकुचन हो रहा है उसमें वो किसके द्वारा हो रहा है, उसके लिए वैद्युत आवेग की जरूरत है, होती है, ठीक है। वैद्युत आवेग के द्वारा ही उनमें कॉन्ट्रैक्शन होता है। अब ये जो वैद्युत आवेग है, अब ये कहाँ पर होता है, मतलब कहाँ से ये आवेग उठता है, ये अगर हम बात करें तो ये आपका एक विशेष स्थान होता है, स्पेसिफिक जो है जगह होती है जिसे बोलते हैं साइनो एट्रियल नोड कहते हैं। ओके, क्या बोलते हैं इसको, साइनो एट्रियल नोड, और शॉर्टकट में इसे बोलते हैं एस ए नोड। अब मैं इसको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस वजह से मैं इसको यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। देख लेते हैं पिक्चर में, अगर साइनो एट्रियल नोड होगा इसमें तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। नहीं, इसमें नहीं है फिलहाल, साइनो एट्रियल नोड इन्होंने नहीं दिया हुआ है, चलिए कोई बात नहीं है। तो अब जो हमने बताया कि इसमें जो संकुचन होता है, यानी कि ब्लड में जो रक्त का संचालन हो रहा है, रक्त का प्रवाह हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह जाना, तो वो आपका जो है संकुचन के कारण हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन के कारण हो रहा है, और कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है वैद्युत आवेग के कारण। और जो वैद्युत आवेग है वो आपका साइनोएट्रियल नोड पर उठता है, यहीं से ये उठता है। तो संकुचन के जो वैद्युत आवेग हैं वो हृदय पेशियों में एक विशेष स्थान, जैसा हमने बताया कि साइनोएट्रियल नोड से उठते हैं, जो पहले कहाँ जाते हैं, जो ये वैद्युत आवेग उठ रहा है जिसकी वजह से संकुचन हो रहा है, तो ये आपका इसी ऐसे नोड से उठता है। पहले ये कहाँ जाता है, एट्रिया में, यानी कि आलिंद में जाता है। उसके बाद में ये वेंट्रिकल्स में फैल जाता है, ठीक है। यानी कि जो वैद्युत आवेग उठ रहा है तो ये पहले आपका एट्रिया में जाएगा यानी कि आलिंद में जाएगा, उसके बाद में ये वेंट्रिकल्स में जाएगा यानी कि निलय में जाएगा। जिससे क्या होता है कि पहले एट्रिया यानी जो आपका ये है आलिंद है, उसमें पहले संकुचन होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, उसके बाद में वेंट्रिकल में संकुचन होता है यानी कि निलय में संकुचन होता है। अब ऐसे नोड से ही जो हृदय स्पंदन यानी कि जो धड़कन होती है उसकी शुरुआत होती है। जो ऐसे नोड ये है जो हम बताए यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है साइनो एट्रियल नोड, यहीं से जो हमारी हृदय की धड़कन चलती रहती है वो यहीं से शुरू होती है। और यही मतलब जो धड़कन की हमारी जो तालबद्धता है यानी कि जो रिदम है, जो कंटिन्यू हमारा हृदय धड़कता रहता है, ये जो रिदम है इसको कायम रखता है आपका साइनो एट्रियल नोड। ये जो हमारा हृदय धड़क रहा है और कंटिन्यू ये धड़कता रहता है, तो ये जो एक रिदम बनी हुई है वो आपकी इस साइनो एट्रियल नोड के कारण ही होती है, यही इसको कायम रखता है। इसी वजह से जो हमारी हृदय की धड़कन है वो चलती रहती है। इस वजह से इसको हृदय का गति प्रेरक या फिर पेस मेकर कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, इस वजह से मैं यहाँ पर आपको समझा रही हूँ। साइनो एट्रियल नोड को हृदय का गति प्रेरक, गति प्रेरक, ठीक है, या फिर इंग्लिश में इसे कहते हैं पेस मेकर। तो ज्यादातर जो क्वेश्चन आता है उसमें यही पूछा जाता है, इस यही हिंदी में लिखा रहेगा आपका पेस मेकर और इंग्लिश में भी आपको यही लिखा हुआ मिलेगा। तो ये ध्यान रखिएगा कि किसको ये क्वेश्चन आता है, किसको हृदय का पेस मेकर कहा जाता है यानी कि गति प्रेरक कहा जाता है। देन आपको बताना है कि साइनो एट्रियल नोड को यानी कि एस ए नोड को हृदय का गति प्रेरक यानी कि पेस मेकर कहा जाता है। ओके, ये क्वेश्चन यहाँ से जरूर बनता है, अक्सर ये क्वेश्चन आता है। ओके, तो चलिए ये हो गया। अब आपको पता चल गया कि सबसे पहले संकुचन कहाँ होता है, आलिंद में होता है, उसके बाद में निलय में होता है, क्योंकि पहले वैद्युत आवेग जो है आपका आलिंद में पहुंचता है, उसके बाद निलय में पहुंचता है। ठीक है, अब जो हृदय की रक्त की आपूर्ति होती है यानी कि जो रक्त पहुंचाने का काम हो रहा है वो आपकी कई सारी चीजें होती हैं, यानी कि कई सारे अंग हैं जो कि इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, भाग लेते हैं। जैसे कि रक्त वाहिनियां, ब्लड वेसल्स हो गई, धमनियां यानी कि आर्टरी, और जो है वेन्स यानी कि शिराएं हो गई, और कई सारी रक्त को हृदय में पहुंचाने वाली भी रक्त वाहिनियां यानी कि ब्लड वेसल्स हैं।
ठीक है, यानी कि हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाने वाली कई सारी रक्त वाहिनियां हैं और विभिन्न भागों से रक्त को हृदय में पहुंचाने वाली रक्त वाहिनियां होती हैं। तो इसके बारे में हमें पढ़ना है। आर्टरी, वेन्स और जो ये ब्लड वेसल्स हैं, कैपिलरीज हैं, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। अब हृदय पेशी में जो रक्त की आपूर्ति होती है वो दाईं एवं बाईं कोरोनरी धमनियों द्वारा होती है। चलिए तो इसको जब हम बात करेंगे, यानी कि जब हृदय के कार्य के बारे में हम पढ़ेंगे तो ये हमारा पूरा डिटेल में हमको पता चल जाएगा कि हृदय किस तरीके से काम करता है। ओके, तो अब हमें पढ़ना है हृदय का कार्य। हम्म, हृदय का कार्य, फिर उसके बाद में इसके बीट के बारे में पढ़ेंगे, इसका जो साउंड है वो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले चलिए हम बात कर लेते हैं हृदय के काम से पहले हम बात कर लेते हैं जो इसमें जो भी अंग पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनकी बात कर लेते हैं, यानी कि जो रक्त वाहिनियां हैं वो कौन-कौन सी हैं और वो कैसे कैसे काम करते हैं, पहले वो जान लेते हैं, उसके बाद में हम हृदय के कार्य को डिस्कस करेंगे, इससे आपको समझ में आ जाएगा। चलिए तो अब पहले बात कर लेते हैं रक्त वाहिनियों की। रक्त वाहिनियां जिसे कि इंग्लिश में हम कहेंगे ब्लड वेसल्स। अब इसमें जो रक्त वाहिनियां हैं, अब देखिए हृदय जो आपका रक्त परिसंचरण तंत्र यानी कि Blood Circulatory System का ये केंद्रीय भाग होता है, लेकिन पूरे शरीर में, हमारे पूरे शरीर में रक्त का जो संचरण हो रहा है यानी कि रक्त जो प्रवाहित हो रहा है, एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, वो किसके द्वारा जा रहा है? आपकी इन्हीं जो ब्लड वेसल्स यानी कि जो रक्त वाहिनियां हैं इन्हीं के द्वारा ही जाता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब ये कई सारी होती हैं, जैसे कि इसमें पहली है आपकी महाधमनी, महाधमनी जिसे कि इंग्लिश में कहते हैं एओर्टा, ओके, एवं धमनियां, ये महाधमनी और जो इनसे छोटी होती हैं उनको धमनियां बोलते हैं यानी कि आर्टरीज। फिर नेक्स्ट है धमनिकाएं, ये धमनियों से भी छोटी होती हैं, इन्हें बोलते हैं धमनिकाएं, इंग्लिश में कहते हैं आर्ट्रियोल्स। ये आर्टरी से छोटी होती है यानी कि आर्टरी से की ये ब्रांचेस हैं आप कह सकते हो, उनसे निकलती हैं। फिर उसके बाद में केशिकाएं आ जाती हैं, इनको इंग्लिश में कहते हैं कैपिलरीज। अब इनसे जो धमनिकाओं से जो ब्रांचेस निकलती हैं उनको केशिकाएं बोलते हैं। उसके बाद में आ जाती हैं शिरिकाएं। शिरिकाएं का मतलब है शिरा, इनको इंग्लिश में कहते हैं वेन्यूल्स। इसके बाद में आता है शिराएं एवं महाशिराएं। शिराएं एवं महाशिराएं यानी कि सबसे छोटी शिरिकाएं होती हैं यानी कि वेन्यूल्स होती हैं, उससे बड़ी शिराएं होती हैं यानी कि वेन्स होती हैं, और उसके बाद में महाशिराएं आ जाती हैं जो कि इनसे भी बड़ी होती हैं। इंग्लिश में कहेंगे इन्हें वेन्स एंड महाशिराएं यानी कि इनको बोलते हैं वेना केवा। यानी कि आप ये कह सकते हो कि सबसे बड़ी होती है महाधमनी। अब फिर महाधमनी की से जो छोटी होती है वो धमनियां होती हैं यानी कि आर्टरी होती हैं, उनसे छोटी होती हैं धमनिकाएं और उनसे छोटी होती हैं केशिकाएं। फिर वैसे ही आप इसमें देख लो, सबसे बड़ी होती है महाशिराएं यानी कि वेना केवा, उनसे छोटी होती हैं शिराएं यानी कि वेन्स होती हैं, और उनसे छोटी होती हैं शिरिकाएं यानी कि वेन्यूल्स। ओके, चलिए अब इनके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले क्या होता है, हृदय का जो बायां निलय होता है यानी कि जो वेंट्रिकल होता है, चलिए पिक्चर देख लेते हैं। हाँ, तो सबसे पहले क्या होता है, सर्वप्रथम हृदय के जो बायां निलय है यानी कि जो बायां वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, वहां से शुद्ध रक्त को लेकर के महाधमनी यानी कि एओर्टा यानी कि ठीक है महाधमनी जो है वो निकलती है, शुद्ध रक्त को लेकर के निकलती है। तो यहां से मैं पिक्चर दिखाती हूँ, इसी पिक्चर में मैं आपको दिखा देती हूँ, समझा देती हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ देखिए हृदय का जो बायां निलय है, ये बायां निलय कहाँ पर, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल। अब यहां से क्या होता है, शुद्ध रक्त को लेकर के महाधमनी यानी कि लेफ्ट वेंट्रिकल से जो है शुद्ध रक्त को लेकर के महाधमनी, महाधमनी यानी कि एओर्टा, ये महाधमनी है। ठीक है, अब ये महाधमनी निकलती है यानी कि महाधमनी में आपका शुद्ध रक्त होता है। तो ये शुद्ध रक्त को लेकर के निकलती है, जिसमें से अब कई सारी शाखाएं निकलती हैं, कई सारी ब्रांचेस निकलती हैं, जिन्हें बोलते हैं धमनिका, धमनियां बोलते हैं यानी कि आर्टरी बोलते हैं। ठीक है, अब ये इनको आर्टरी कहते हैं। अब इन धमनियों की भी उप शाखाएं होती हैं जिन्हें धमनिकाएं यानी कि आर्टरियोल्स कहते हैं। ओके, अब ये आगे चलकर अति सूक्ष्म शाखाओं में फिर से ये जो है डिवाइड हो जाती हैं।
जैसा हमने बताया था कि धमनिकाओं से छोटी होती हैं केशिकाएं यानी कि कैपिलरीज होती हैं। तो अब यही जो धमनिकाएं हैं, आर्ट्रियोल्स हैं, ये आगे चल करके अति सूक्ष्म बहुत सी छोटी छोटी शाखाओं में, ब्रांचेस में फिर से ये जो है फैल जाती हैं, यानी कि निकली होती शाखाएं निकलती हैं, जिनको कि कैपिलरीज यानी कि केशिकाएं बोलते हैं। और ये हमारे पूरे शरीर में जाल के समान फैली रहती हैं। ओके, उसके बाद में अब धमनिकाओं की जो ये जटिल श्रृंखला है, इसी के माध्यम से शरीर के अलग अलग भागों में यानी कि विभिन्न भागों में कोशिकाओं यानी कि सेल्स को पोषण, न्यूट्रिशन मिलता है और ऑक्सीजन की पूर्ति होती है। ठीक है, यानी कि उनके पोषण और जो ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए उन्हें शुद्ध रक्त इन्हीं के द्वारा मिलता है, धमनियों के माध्यम से ही इनको शुद्ध रक्त मिलता है। ओके, अब इसके बाद में क्या होता है, रक्त शिरिकाएं यानी कि वेन्यूल्स। अब ये तो हमारे शरीर में पहुंच गया रक्त, शुद्ध रक्त। इसके बाद क्या होता है, जो रक्त होता है यानी कि जो ब्लड है वो वेन्यूल्स में एकत्र हो जाता है। अब यहाँ ये छोटी वाहिनियां मिल करके यानी कि वेन्यूल्स मिल करके, ये छोटी छोटी होती हैं, ये मिल करके वेन्स बनाती हैं यानी कि शिराएं बनाती हैं, जो एक दूसरे से जुड़ करके महाशिराएं बनाती हैं यानी कि वेना केवा बनाती हैं, जो कि अशुद्ध रक्त को हृदय के दाएं आलिंद, दाएं आलिंद, ये देख सकते हो यहाँ पर, ये दायां आलिंद है, ठीक है। अब जो है, जो वेना केवा, ये देख सकते हो आप, यहाँ पर है सुपीरियर वेना केवा, यानी कि यही है आपकी महाशिराएं। तो ये क्या होता है, महाशिराएं जो हैं ये आपकी अशुद्ध रक्त को हृदय के दाएं आलिंद यानी कि राइट एट्रियम में पहुंचाती हैं। ओके, यानी कि सुपीरियर वेना केवा में आपका अशुद्ध रक्त हो गया। अब ये अशुद्ध रक्त आपके राइट एट्रियम में पहुंचा दी गई। ओके, तो ये काम इनका होता है। अब इसके बाद में हम बात कर लेते हैं धमनियों की। अब जो धमनियां होती हैं वो मोटी दीवार वाली वाहिनियां होती हैं। अब जो वयस्क व्यक्ति है यानी कि जो एडल्ट मैन है, उसमें क्या होता है, जो पल्मोनरी आर्टरी होती है यानी कि फुफ्फुसीय धमनी होती है, उसके अतिरिक्त यानी कि पल्मोनरी आर्टरी के अतिरिक्त इसको छोड़ करके समस्त धमनी में यानी कि सारी आर्टरीज में शुद्ध रक्त होता है। ठीक है, यानी कि आपकी जो एक ये पल्मोनरी आर्टरी है, कहाँ है पल्मोनरी, ये है जो पल्मोनरी आर्टरी है, यानी कि चूंकि ये भी धमनी ही है, ठीक है, लेकिन ये फुफ्फुसीय धमनी है, तो यानी कि सिर्फ पल्मोनरी आर्टरी को छोड़ करके और जितनी भी आपकी धमनियां हैं सभी में शुद्ध रक्त होता है। ठीक है, और जो है एडल्ट मैन में यही जो पल्मोनरी आर्टरी होती हैं, इनके अतिरिक्त जो समस्त धमनियां हैं, यानी कि जो आपकी जितनी भी आर्टरीज हैं वो शुद्ध रक्त ले जाती हैं, यानी कि इनमें शुद्ध रक्त होता है और यही शुद्ध रक्त ले जाती हैं। शुद्ध रक्त का मतलब है कि ऑक्सीकृत, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है, वो ले जाने का काम करती हैं। अब जो दाईं एवं बाईं फुफ्फुसीय धमनियां हैं वो दाएं निल, निलय यानी कि वेंट्रिकल से अशुद्ध यानी कि डीऑक्सीजनेटेड रक्त को फेफड़ों में ले जाती हैं। यानी कि दाईं एवं बाईं जो फुफ्फुसीय धमनियां हैं, ये अच्छा, ये जो आपकी पल्मोनरी आर्टरी है ये इसमें भी दायां और बायां दोनों होता है, ठीक है, यानी कि दाईं जो है पल्मोनरी आर्टरी भी होती है, राइट पल्मोनरी आर्टरी और लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी दो होती हैं, ठीक है। अब ये दोनों ही धमनियों में क्या होता है, अशुद्ध रक्त होता है। तो ये जो है दाएं निलय यानी कि जो ये राइट वेंट्रिकल है, दायां निलय है, उससे अशुद्ध रक्त यानी कि डीऑक्सीजनेटेड रक्त को फेफड़ों में ले जाती हैं। यहां से ये इनको फेफड़ों में लेकर जाती हैं। ओके, तो इतना तो आपको I think समझ में आ गया होगा कि जो पल्मोनरी आर्टरी है उसको छोड़ करके समस्त धमनियों में जो है शुद्ध रक्त होता है और वही शुद्ध रक्त को लेकर के जाती हैं। और जो आपकी ये हैं वेंट्रिकल हैं, ये इसमें क्या होता है, यानी कि दाईं और बाईं दोनों ही जो पल्मोनरी आर्टरी है दोनों में अशुद्ध रक्त होता है, ठीक है। जैसा हमने बताया कि सिर्फ पल्मोनरी आर्टरी को छोड़ करके तो इनमें अशुद्ध रक्त होता है, तो ये अशुद्ध रक्त को वेंट्रिकल यानी कि जो दायां वेंट्रिकल है उसमें जो है अशुद्ध रक्त को ले जाती हैं और फिर वहां से रक्त को फेफड़ों में ले जाती हैं। फेफड़ों में क्या होता है, फिर उनको प्यूरिफाई किया जाता है, यानी कि उनको ऑक्सीकृत किया जाता है, ऑक्सीजनेटेड किया जाता है, शुद्ध किया जाता है। अब इसके बाद में कैपिलरीज आ जाती हैं। तो अब जो केशिकाएं हैं यानी कि जो कैपिलरीज हैं वो अत्यंत सूक्ष्म रक्त वाहिनियां होती हैं जिनसे हो करके शरीर के विभिन्न भागों के जो ऊतक हैं और कोशिकाएं हैं उन तक पोषण और उनकी ऑक्सीजन पूर्ति के लिए शुद्ध रक्त को पहुंचाया जाता है। क्योंकि ये जो है आपकी जो धमनिकाएं थी उनसे जो छोटी छोटी शाखाएं हैं वो निकली होती हैं, उन्हीं को कैपिलरीज बोलते हैं। और ये जो है हमारे पूरे शरीर में फैली होती हैं और ये जो है ऊतक और कोशिकाओं के पोषण उनकी जो ऑक्सीजन पूर्ति के लिए शुद्ध रक्त पहुंचाने का काम करती हैं। अब जो केशिकाएं होती हैं जो कि जाल के समान हमारे पूरे शरीर में फैली होती हैं, ये बाल से भी बारीक होती हैं और शरीर के समस्त तंतुओं में यानी कि जितने भी फाइबर्स हैं सभी में जाल के समान ये बिछी रहती हैं। तो इस तरीके से ये पोषण पहुंचाने का काम करती हैं और ऑक्सीजन की भी पूर्ति करती हैं। उसके बाद में आ जाता है वेन्स यानी कि शिराएं। तो अब जो जो आपका वेन्स है इसमें क्या होता है, अशुद्ध रक्त होता है।
ठीक है, यानी कि जो ये आपका निलय है इसमें अशुद्ध रक्त होता है, यानी कि ऑक्सीजन रहित डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अब अशुद्ध रक्त का संवहन करने वाली ही ये शिराएं होती हैं। हृदय में या फिर उसकी ओर ले जाने वाली वाहिकाओं को शिरा कहते हैं। अच्छा, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि जो हृदय की ओर वेसल्स जा रही हैं, वाहिनियां जा रही हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो हृदय की ओर जो वाहिनियां जाती हैं उनको शिरा कहा जाता है, यानी कि उनको वेंट्रिकल कहा जाता है। ठीक है, उनको वेंट्रिकल कहते हैं। और इनमें क्या होता है? अशुद्ध रक्त होता है। ओके, यही कारण है कि फेफड़ों से जो शुद्ध हुए रक्त को लाने वाली चारों वाहिनियों को फुफ्फुसीय शिराएं यानी कि पल्मोनरी वेन्स कहते हैं। परंतु इनके अंतर्गत अब जैसे कि हमने बताया कि जितनी भी आर्टरीज हैं सभी में शुद्ध रक्त होता है, लेकिन जो पल्मोनरी आर्टरी है उसमें अशुद्ध रक्त होता है। धमनी वो भी है लेकिन उसमें अशुद्ध रक्त होता है। उसी तरीके से सारी वेन्स में यानी कि शिराओं में अशुद्ध रक्त होता है, लेकिन जो पल्मोनरी वेन्स होती है यानी कि जो फुफ्फुसीय शिराएं होती हैं, चूंकि वो भी शिरा है लेकिन उसमें शुद्ध रक्त होता है। ठीक है, तो अब जो है फेफड़ों से जो फेफड़ों में जो अशुद्ध रक्त शुद्ध किया जाता है, उन प्योर ब्लड को जो है लाने वाली आपकी पल्मोनरी वेन्स होती हैं। वही पल्मोनरी वेन्स जो है फेफड़ों से शुद्ध हुए रक्त को लेकर आती हैं। ठीक है, तो ये आपको I think इतना समझ में आ गया होगा, लेकिन इसको आपको बार-बार पढ़ना पड़ेगा तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। अच्छा, अब जो ये आपका मतलब जो फुफ्फुसीय यानी कि जो पल्मोनरी सर्कुलेशन होता है वो कैसे होता है उसको भी मैं थोड़ा सा बता देती हूँ कि फुफ्फुस का मतलब होता है लंग्स यानी कि फेफड़ा। तो फेफड़ों से फेफड़ों को रक्त पहुंचाने का काम करती हैं आपकी जो ये फुफ्फुसीय यानी कि पल्मोनरी जो सर्कुलेशन होता है उसी के द्वारा ये काम होता है। यानी कि जो वाहिकाएं हैं वो अशुद्ध रक्त को हृदय से फुफ्फुस तक यानी कि लंग्स तक लेकर जाती हैं। यानी कि जो आपकी वेंट्रिकल्स हैं, जो शिराएं जिनमें कि अशुद्ध रक्त है, वो अशुद्ध रक्त को हृदय से लंग्स तक लेकर के जाती हैं, फेफड़ों तक लेकर के जाती हैं, और वहां से जो शुद्ध रक्त है, ऑक्सीजनेटेड रक्त होता है, वहां से जो आर्टरीज हैं यानी कि जो धमनियां हैं वो वहां से शुद्ध रक्त को लेकर के पुनः हृदय में लेकर जाती हैं। ठीक है, तो इस तरीके से जो वाहिकाएं हैं वो अशुद्ध रक्त को हृदय से लंग्स में लेकर के जाती हैं और वहां से जो वहां पर अशुद्ध रक्त लेकर गई वहां पर फिर उसका प्यूरिफिकेशन हुआ, वो शुद्ध हो गया। अब वहां से शुद्ध रक्त को लेकर के वो पुनः हृदय में ले जाती हैं। अब यहाँ से जो ऑक्सीजनेटेड रक्त है यानी कि जो प्योर ब्लड है वो पूरे शरीर में आपके वितरित कर दिया जाता है, यानी कि पहुंचा दिया जाता है। ठीक है, हृदय से फिर पूरे शरीर में शुद्ध रक्त पहुंच जाता है। तो इस तरीके से ये पूरा आपका सर्कुलेशन यानी कि परिसंचरण चलता रहता है। और ये पूरा जो आपका पल्मोनरी सर्कुलेशन हो रहा है, इसमें जो है चार से आठ सेकंड का समय लगता है। कितना लगता है इसमें टोटल जो समय लगता है पल्मोनरी सर्कुलेशन में, इसमें चार से आठ सेकंड का समय लगता है। यानी कि इम्प्योर ब्लड आपका लंग्स में गया, फिर लंग्स में वो शुद्ध हुआ, फिर वहाँ से शुद्ध रक्त जो है आपके हृदय में गया, फिर हृदय से पूरे शरीर में गया। तो ये पूरी प्रोसेस होने में आपका चार से आठ सेकंड का समय लगता है मात्र। ठीक है, ये इतना समय लगता है। ओके, चलिए तो इतना हो गया। इसके बाद में अब जो हार्ट का काम है, यानी कि जो फंक्शन ऑफ हार्ट है कि किस तरीके से वो ऑरिकल में जा रहा है, यानी कि आलिंद में जा रहा है, फिर वेंट्रिकल में जा रहा है, दाएं से बाएं में किस तरीके ये शुद्ध हो रहा है, तो कुछ तो हमने आपको बता दिया है और इसको थोड़ा बहुत जो और बाकी है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगी। ठीक है, तो अभी आप इतना पढ़ लो, अदरवाइज बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो ये आपके सिर से ऊपर चला जाएगा, समझ में नहीं आएगा। तो इसको बहुत अच्छे से जितना अभी हमने इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश की है उसको आप जो है एक बार अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कम से कम दो तीन बार इसको रिपीट कर करके सुनो, आपको समझ में आ जाएगा। और साथ में इसको नोट डाउन करते हुए चलो, अगर आप नोट डाउन करते हुए चलोगे तो आपको हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगी। हर एक जो वाहिनियां ब्लड वेसल्स हैं उनका काम क्या है, वो कहाँ से कहाँ जा रही हैं, ठीक है, और वो क्या काम करे, किसमें शुद्ध रक्त हो रहा है, किसमें अशुद्ध रक्त है, ये सब आपका क्लियर हो जाएगा। ओके, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and bye bye, take care.